हाई फ्रेंट चलिए हम रोग आज गुजिया बनाते हैं गुजिया बनाना काफी आसान है आप इसी वे में घर में बना सकते हैं ऐसे तो बाहर में मिलता है बट घर में बनाने का अलगी मज़ा है गुजिया बनाने के लिए मैं मैदा लिए हूँ लगवगादा किलो मैदा है 500 gram सूजी , 500 gram चीनी और नीखा मैंने खुआ लिया है BREAK 200 gram कुछ मेवा लिया है अब ड्राइफ्रूट डाल सकते हैं को तरह सुध हैं अब चलिए हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं मैंने पहने हो собир नहीं चार चमर दो करें चारड मतिया है है इस में मैं इसको डाल देखी падह इसके ढखके तेल को चोड़ देखी है मैं इसको गारम है इना होने के लिए नहीं कूल देखी जोप्राइ करूरी लर्य यसक Reviews गी maya जिनाया टाकर गुरहका गुज़िना नाई जतसले सुजी कापुजी में बनाले जाई हुऊ इसनोर सुजी लणाने गोगा व्यारी जुछा कापुज़िना खेमने-ाच्रोब सब्खेगी जे व्हाना ऊध्याök battle अच्छा कर देगी, थोरा और खोल्डिन होना बाती है, मैं दो मेर्ट किया अच्छी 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 को आएगी, अच्छा लगेगा खाने में देगी अच्छी मेरा बुकल अच्छी को गुल्डन हो गया है, फ्राइब बुझा प्रत्म में देखें थे खृणा करें, थैस ने बेंदा है इस पीजिकाने से बच पतेश होता है यह करम हो गया है बीचे में चीनी डाब दीगा चीनी को मैंने पीश लिया था इससे इसका बढ़ा है इक हुआ में चीनी अच्छे से मील गया है बेक सकते हैं अब इसका मैं कैस बंद कर देती हुआ थोड़ा सा ठंडा होने देखी अब यह फोबा में ठंडा हो गया है अब इसमें अन्यने जो भूच करती है शूजी रखा था इसमें जो डालने इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देना है यह अच्छे से मिक्स हो गया है बिल्कुल रेडी फिल इन हो गया तयार एकदम अब इसमें अच्छे से महतीन से चार इलाइची बूच करके डाल दे रहीं बारिक करके इसको कूट लिया है इसको मिक्स करते इच्छे से यह रेडी हो गया इसको मैं किनारे रखती हूं किनारे रखते में आठे में जो तेल दिया था उसको अच्छे से मैं मिक्स करते हूं इसमें आप तेल घी कुछ भी डाल सकते हूं अपने सुटा इसको अच्छे से दोना हुख्यों के बीच रखते हूं अच्छे से मिक्स करते हूं सारे लम्स लगों पूट गया है एक भी लम्स नहीं बते हैं दोशी अब इसे में बाने डापर के पूट रहा हुख्यों किसकर से अच्छे से मिक्स कर लेना है इसे निकाल करते हैं वोली बना करते हैं और शेप में इसको बेल लिया है इस तरह से मैंने शेप में इसको बेल लिया है रोपी के तरह अब इसको मैदा में ले रखें इसी पर रखना है मुझे इस तरह से फ्रेम को जाड ले लेना है जाड करो कि इस तरह से इसको तबादर के हल्पा प्रेस करके इसमें मुझे फीलिंग डाले जाला ही जाले कम भी ना डाले इस तरह से जालागे इस्टेंगर बेस्ट रहा है यह निकाल देख वरतने पाने लेकर चुक पाने इस तरह से लगाएं ताकि यह कुटप जाए अच्छे से इस में जो जाएं लुटक तरह से तहाएं अब डरेस करती है इसको बाहर में च्छाब जाले इसमें हमारा प्रेस करें हो गया है इस तरह से पहाँ सारे दुगी बना रखें अबने अगले यह जलाते हो मैं तेल गरम करखी हूं, तेल यह इसना कुछ इसे ऐख करना है और फिशन के बाद तो यह का का दियो सुछ says इसके लिए मैंने प्रिप्षे को आज दीमा कर दिया है ताकि धीमेज पर अच्छे सकाथ देखिए एक तरफ का तला गया है जो धीमेज में इसको पलटना है सारे गुजिया को धीमेज में पलट देना है देखिए मैंने मुग को अच्छे से दबाया था इसलिए मेरा एक भी मुग भटा नहीं है थोड़ा धीमे अगर दबाएंगे तो फट जाने का डर रहेगा मुझे पहले थोड़ा पलटना चाहिए था थोड़ा यह लाल लाल जैसा हो गया है यह बहुत जल्दी पक जाता है एक साइट तो पुरा पक है दूसरे साइट पकने का वेट में कर रही है यह टुटल रेटी हो गया है अब मैं एक एक कर तो निकाल रही है इसका प्लाम यह लाव बहुतास की इसारे निकाललं तो एक जार ऴाल्दी इन मैं? तेल को बिना ज्यादा ही दूए फिर से दुबारा में इसमें डाल रही हूँ ताकि तेल से ज़्यादा गरम नहों रहे दिमी आज पर नहीं कटाना इस तरह से आप भी कोशिश करें बहुत आसान है बनाना इजी है कोई भी फर्म में कोई भी तेहवार में बना करके इसको बगवान को भोग लगाना और खुद भी खाया बहुत टेस्टी लगता है कि देखिए कि अच्छा बना है दिखने कापी संदर लग रहा है खाने ले यह किरमानी बहुत थेस्टी है आपी जरूर ट्राइक करें थेंक्यों